Hello students, welcome to the online classes of Kerala Public School. Our today topic is uh, solution of a linear equation in two variables and graph of a linear equation. Got it? ये दोनों टॉपिक्स जो हैं वो कौन सी क्लास हैं? CLASS 9th का हम पढ़ रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था linear equations के बारे में, linear equations क्या होती हैं, ठीक है, linear equation in one variable and two variables. आज हम पढ़ने जा रहे हैं solution of a linear equation, कि linear इक्वेशन के सॉल्यूशन हम कैसे फाइंड आउट करते हैं और linear equation in two variables का हम ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं इन टू variables है ये, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो हियर वी हैव, सबसे पहले डेफिनेशन देखते हैं हम solution of a linear equation की, कि solution of a linear equation actually क्या है, ठीक है। तो इसका मतलब आप ये समझ लीजिए कि जनरली अगर हम कहें कि किसी भी linear इक्वेशन अगर टू variables की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके सॉल्यूशंस वो होंगे जो कि उस linear इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं जैसे मैं यहाँ से कोई भी एक नंबर ले लूँ कि x plus y is equal to five है, ठीक है, तो इसका सॉल्यूशन वो कहलाएगा जब x और y की हम कोई दो वैल्यू पुट करें, एक x का और एक y का, और ये सेटिस्फाइड हो जाए इक्वेशन। इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करके राइट हैंड साइड के इक्वल आ जाए। जैसे x इज इक्वल टू अगर टू पुट कर लें, y इज इक्वल टू हम थ्री पुट कर लें, तो x टू प्लस थ्री अभी कितना आ रहा है, फाइव, जो कि राइट हैंड साइड के इक्वल है। गॉट इट। तो तब हम कहेंगे कि ये जो है टू कॉमा थ्री जो है वो इसका एक सॉल्यूशन है। गॉट इट। तो देखो इसको रीड करते हैं, इसको एक्चुअली कैसे डिफाइन करते हैं। Solution means a pair of values, a pair of values, one for x and one for y. इसका मतलब एक ही पेयर है तो उसमें एक वैल्यू किसकी आती है, x की, दूसरी वैल्यू किसकी आती है, y की। आप पढ़ चुके हैं प्रीवियस चैप्टर में भी, ये होता है एब्सिसा और ये होता है ऑर्डिनेट। गॉट इट। क्योंकि हमें इसको ग्राफ पे भी रिप्रेजेंट करना है तो इसलिए हम इसको पेयर में ही लेके जाएंगे। तो हमें क्या बताया गया है, the solution means a pair of values one for x and one for y which satisfied the equation and that is called solution of a linear equation in two variables. अब देखो अगर हम सिर्फ और सिर्फ linear इक्वेशन की बात करते हैं तो linear इक्वेशन आपने पढ़ा था, एक होगा वन वेरिएबल में, ठीक है, और एक होगा टू वेरिएबल में। गॉट इट। तो जो वन वेरिएबल का होगा उसको हम देखते हैं, जैसे आपने आ, हमने वहाँ पे भी एग्जांपल लिया था x plus thirteen is equal to हमारे पास ट्वेंटी है, तो x को अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू कितने मिलेगी, twenty minus thirteen that is equal to seven. तो इसका मतलब यहाँ पे x की हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही वैल्यू मिलती है, जो इसको सेटिस्फाई करती हैं। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि linear equation in one variable के जो सॉल्यूशन हैं वो कैसे होते हैं, यूनिक होते हैं। कैसे होते हैं वो? यूनिक होते हैं, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ हमें एक ही सॉल्यूशन मिला है जो इसको सेटिस्फाई करेगा। लेकिन अगर आप दूसरे इक्वेशन की बात करते हो, जैसे अभी हमने एग्जांपल लिया था x plus y is equal to five का, तो बच्चे एक तो आपने देख लिया कि वहाँ पे टू और थ्री, x का वैल्यू टू पुट करेंगे और y का वैल्यू थ्री पुट करेंगे तो भी इनका सम कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। लेकिन इसके साथ में अगर x का वैल्यू मैं फोर पुट करूँ, y का वैल्यू वन पुट करूँ तो भी ये फाइव आ रहा है। इसका मतलब solution four into four comma one बन रहा है। अगर हम इसका सॉल्यूशन माइनस थ्री, ठीक है, और प्लस एट, एक्स का वैल्यू माइनस थ्री पुट करें, वाई का वैल्यू एट पुट करें तो भी आपको ये राइट हैंड साइड के इक्वल आता है। सो आप कह सकते हैं कि linear equation in two variables के जो सॉल्यूशन हैं वो इन्फिनिटिव होते हैं। जैसे इस एग्जाम्पल में दिखाया भी गया है आपको, यहाँ भी एक एग्जाम्पल लिया गया है और एग्जाम्पल क्या है, two x plus six is equal to twenty. ये linear equation in one variable के लिए है, तो two x is equal to कितना हो जाएगा, सिक्स को ट्रांसपोज करेंगे तो नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी, twenty minus six is equal to fourteen. So two x is equal to कितना है बेटा, फोर्टीन, और एक्स इज इक्वल टू कितना आया, सेवन। ये क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक सॉल्यूशन है जिसको हम यूनिक सॉल्यूशन बोलते हैं। ये किसके लिए होगा, ये होगा linear equation in one variables के लिए। जो लीनियर इक्वेशन है और वो वन वेरिएबल में होती है उसके लिए हमेशा कैसे सॉल्यूशन आते हैं, एक ही सॉल्यूशन आता है और उसको हम क्या बोलते हैं, यूनिक सॉल्यूशन। लेकिन जब हमने इसका एग्जाम्पल नंबर टू लिया, ये किसके लिए है, x plus y is equal to ten, linear equation in two variables, जैसा कि मैं आपको शो भी कर चुका हूँ। इसमें आपको x का डिफरेंट वैल्यू पुट करेंगे तो y का डिफरेंट वैल्यू मिलेगा, लेकिन वो जो सॉल्यूशन बन के आएगा वो इसको सेटिस्फाई करता है। For example x is equal to two put कर रहे हैं हम यहाँ पे, so two plus y is equal to ten, और टू को ट्रांसपोज किया राइट हैंड साइड में, y is equal to ten minus two is equal to eight. So solution क्या बन गया बेटा, सॉल्यूशन बन गया हमारा टू कॉमा एट। अभी similarly x is equal to आप थ्री पुट करेंगे, so three plus y is equal to ten, y is equal to ten minus three is equal to seven, तो सॉल्यूशन क्या बन गया हमारे पास, three comma seven. Got it. अभी इसी तरह से अगर आप x is equal to इसमें नाइनटीन पुट कर देंगे, so what we have, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सॉल्व करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि अगर आप x is equal to nineteen put कर रहे हैं तो सिचुएशन हमारे पास क्या बनेगी इक्वेशन की, nineteen plus y is equal to ten. Got it. इसको ट्रांसपोज कीजिए, ट्रांसपोज करेंगे तो y is equal to कितना आएगा बेटा, टेन माइनस नाइनटीन, क्योंकि नाइनटीन लेफ्ट हैंड साइड में पॉजिटिव टर्म्स थी, ट्रांसपोजिशन के बाद ये क्या होगी, नेगेटिव हो जाएगी।
So y is equal to कितना है बेटा? Y is equal to आया माइनस नाइन। तो आपके पास सॉल्यूशन क्या बना? सॉल्यूशन बना आपके पास नाइनटीन कॉमा माइनस नाइन। इसका मतलब आप ये कह सकते हैं कि इस तरह से हमारे पास बहुत सारे पेयर्स हैं जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। और जस्ट बिकॉज ऑफ दिस हम ये कह सकते हैं कि लीनियर इक्वेशन के कितने इन्फिनिटिव सॉल्यूशंस होते हैं। Linear equation in two variables has infinitive solutions. Got it? I hope आपको समझ आ गया होगा। एक और बात, इसका हर एक सॉल्यूशन लीनियर इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, ठीक है। और जब हम इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो हर एक सॉल्यूशन उस स्ट्रेट लाइन पे लाई करता है, जो straight line linear equation in two variables का ग्राफ बन के आती है, जो कि आप अभी सीखने वाले हैं। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा कौन सा? Graph of a linear equation. Graph of a linear equation से पहले मैं आपको एक्सरसाइज 4.2 करा देता हूँ, ठीक है। 4.1 आप लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो 4.2 भी एक छोटी सी एक्सरसाइज है। मैं चलो मैं पहले आपको इसके क्वेश्चंस दिखा देता हूँ कि इसके क्वेश्चंस क्या हैं, फिर उनके रेस्पेक्ट में आपको सॉल्यूशन दिखाएंगे। ओके, चलिए बच्चे देखते हैं एक्सरसाइज 4.2 का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। आपको दिया गया है that which one of the following option is true. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो ट्रू है। और आपको इक्वेशन क्या दिया गया है, y is equal to three x solve करके दिखा देता हूँ। Y is equal to आपको दिया गया है three x plus five. Okay, so हम इसको क्या करेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की कोशिश करेंगे। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे कैसे, y is equal to three x plus five है तो सिर्फ y को ट्रांसपोज कर देते हैं राइट हैंड साइड में। So what we have three x, क्योंकि y यहाँ पे राइट लेफ्ट हैंड साइड में पॉजिटिव टर्म्स है तो ट्रांसपोजिशन के बाद नेगेटिव हो जाएगा। So three x plus y three x minus y plus five is equal to zero. अभी ये क्या हो गया, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म आ गया है किसका, linear equation in two variables का। और linear equation in two variables के सॉल्यूशन अभी अभी आप पढ़ के आए हो, कितने सॉल्यूशन होते हैं बच्चे, उसके इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस होते हैं। गॉट इट? तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको समझ आ गया होगा। मैं आपको फिर से सॉल्यूशन दिखा देता हूँ और समझा भी देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड भी रीड कर लीजिए, वरना हमें फिर से आना पड़ेगा। इसका हम एक पार्ट सॉल्व करेंगे और वो है सेकंड पार्ट, थर्ड और फर्स्ट पार्ट आप लोग सॉल्व करोगे। और थर्ड पार्ट को आप क्या करेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म में राइट कर लीजिएगा पहले। कैसे राइट करेंगे, x minus four y is equal to zero. Four y को ट्रांसपोज करने के साथ में आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में राइट कर लेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, इसके सॉल्यूशंस फाइंड आउट कर लेंगे। ओके, सो चलिए देखते हैं। देखो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको दिया गया था कि बताइए इसके कैसे सॉल्यूशंस होंगे। तो इक्वेशन था y is equal to three x plus five, जिसको आपने क्या लिखा, आपने इसको लिखा है किसमें, स्टैंडर्ड फॉर्म में, three x minus five plus five is equal to zero, y को सिर्फ ट्रांसपोज किया गया है। ओके, सो ये एक linear equation in two variables की फॉर्म में आता है जिसके इन्फिनिटिव मैनी सॉल्यूशंस होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट तो हमारा ये हो गया। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था that find the four different different solutions of the linear equation in two variables given in the following question. Okay, तो उसमें तीन पार्ट थे, हमने सेकंड पार्ट्स उसमें से लिया है और सेकंड पार्ट्स को हम सॉल्व कर रहे हैं, बाकी दो पार्ट्स आप लोग अटेम्प्ट करके देखेंगे। तो ये है आपके पास क्वेश्चन नंबर सेकंड का first third second part sorry, जिसमें आपको दिया गया था pi x plus y is equal to nine. Okay, तो इसमें हम क्या करेंगे, for different solution find out करने के लिए आपको x का या किसी दूसरे वेरिएबल y का आपको डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ पुट करना है, ठीक है। और जैसे ही आप डिफरेंट वैल्यूज़ पुट करेंगे उनके रेस्पेक्ट में जो दूसरा वेरिएबल बचा है उसके भी आपको डिफरेंट वैल्यू मिल जाएगी। अब जैसे हम सबसे पहले y is equal to x put करते हैं, okay, so pi should be multiply with zero plus y is equal to nine, so y is equal to nine और सॉल्यूशन क्या बना, क्योंकि x ऑर्डिनेट एब्सिसा होता है और y की वैल्यू ऑर्डिनेट है तो हम इसको ऑर्डर्ड पेयर में लिखेंगे, तो सॉल्यूशन क्या बनेगा, zero comma nine. Got it. Next जब हम पुट करते हैं x is equal to one तो हमें क्या मिलता है, pi multiply one plus y is equal to nine, so pi plus y is equal to nine and now y is equal to nine minus pi. Pi एक कांस्टेंट वैल्यू की तरह काम कर रहा है, ठीक है। और पाई का वैल्यू भी आप सभी को पता होगा, पाई का वैल्यू कितना होता है, ट्वेंटी टू बाई सेवन, अगर हम एल्जेब्रिकली बात कर रहे हैं इसकी। तो यहाँ से आपके पास y is equal to कितना है बेटा, पाई को ट्रांसपोज किया नाइन माइनस पाई, तो सॉल्यूशन क्या बना हमारे पास, सॉल्यूशन बन गया है वन, क्योंकि x का वैल्यू हमने क्या पुट किया वन और y का वैल्यू आया हमारे पास nine minus pi. Okay, so दो सेकंड सॉल्यूशन बन गया one comma nine minus pi. अभी x का वैल्यू हमने पुट किया है five, so it should be pi multiply five plus y is equal to nine, therefore five pi plus y is equal to nine and hence y is equal to nine minus five y. So the second solution, uh, third solution should be five comma nine minus five pi. Okay, and the last आप देख सकते हैं कि इस बार मैंने इसमें नेगेटिव वैल्यू पुट किया है, x is equal to minus two, so pi into minus two plus y is equal to nine, so it should be minus two pi plus y is equal to nine, hence y is equal to nine plus two y. सिर्फ हम इनको सिंप्लीफाई कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। जैसे माइनस टू वाई को ट्रांसपोज किया तो ये इधर आके क्या हो गया, ऐड हो गया। So fourth solution should be minus two comma nine plus two pi. Got it? So this is our fourth solution. I hope you got it. Question number third, मैं पहले आपको बता देता हूँ क्या है question number third. Question number third है बेटा, check the which of the following are solution of the equation x minus two y is equal to four. ठीक है, आपको क्या करना है, इक्वेशन दे दी गई है x minus two y is equal to four और ये चेक करना है कि इनमें से कौन सा, जो कि ऑप्शंस में से दे रखा है, जैसे first part, second part, third part, ठीक है, फोर्थ, फिफ्थ, और इस तरह से फिफ्थ पार्ट में से आपको चेक करना है कि इनमें से कौन सा इसका सॉल्यूशन है। तो हम क्या करेंगे, अगर ये इसका सॉल्यूशन होगा तो जो इक्वेशन आपको दिया गया है x minus two y is equal to four को सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि हमने सॉल्यूशन के बारे में यही तो पढ़ा है that the pair of, pair of a values one for x and second one for y which satisfied the equation. तो अगर ये सॉल्यूशन है तो हम इसमें रेस्पेक्टिव x और y का वैल्यू पुट करेंगे। X का वैल्यू कौन सा होना चाहिए, पहले जो आता है इसको हम एब्सिसा बोलते हैं, ठीक है, और y का वैल्यू कौन सा होना चाहिए जो बाद में आता है जिसको हम ऑर्डिनेट बोलते हैं। तो x और y की रेस्पेक्टिव वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे, चेक करेंगे कि किसके लिए लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व होने के बाद राइट हैंड साइड के इक्वल आती है, और अगर आती है तो वो सॉल्यूशन है, और अगर इक्वल नहीं आती है तो सॉल्यूशन नहीं है। तो बहुत ईजी है, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे हमें करना है। देखो हमने इक्वेशन लिया था x minus two y is equal to four, okay, equation है x minus two y is equal to four. इसमें हमने क्या पुट किया, जो सबसे पहले आपको दिया गया था फर्स्ट पार्ट में, तो पुट करने के साथ में हम इसका लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व कर रहे हैं। तो आप देखो इसको कितना था ये, ये था हमारे पास x minus two y is equal to four. So x का वैल्यू जीरो पुट किया, माइनस टू इंटू वाई का वैल्यू भी टू है, so zero minus four is equal to minus four, that does not equal to plus four, क्योंकि राइट हैंड साइड में आपको क्या दिया गया प्लस फोर, तो अगर ये इसके इक्वल नहीं आता है राइट हैंड साइड के तो हम कहेंगे zero comma two is not a solution of given equation. Got it. इसी तरह से आपको नेक्स्ट पार्ट चेक करना है। नेक्स्ट पार्ट आपका क्या था, टू कॉमा जीरो, जो सेकंड पार्ट आपको दिया गया था, तो इसमें x का वैल्यू हम क्या पुट करने जा रहे हैं टू, y का वैल्यू क्या पुट करने जा रहे हैं जीरो। सो इक्वेशन है हमारे पास x minus two y is equal to four, left hand side में वैल्यू पुट करेंगे, so two minus two multiply zero, क्योंकि x का वैल्यू टू था, आप देख सकते हो, y का वैल्यू क्या था zero, so two multiply zero, so that's what equal to two minus zero, क्योंकि ये तो जीरो हो जाएगा प्रॉपर्टी ऑफ जीरो से, two minus zero is equal to two which does not equal to minus plus four, sorry, which does not equal to plus 4. So we can say that 2 comma 0 is also not a solution of given equation. अभी थर्ड की बात करते हैं, तो थर्ड में x is equal to four है, y is equal to zero. So x is equal to four और y is equal to zero का वैल्यू हमने इक्वेशन में पुट किया, x minus two y is equal to four, और लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करना शुरू किया। <clears throat> तो four minus two multiply zero is equal to four minus zero, so it's would equal to four minus zero is equal to four, that is equal to right hand side. Okay, तो अब आप देखो सॉल्व होने के बाद ये राइट हैंड साइड के इक्वल आ गया, तो हम कहेंगे that four comma zero is a solution of given equation. तो बाकी जो दो पार्ट्स या तीन पार्ट्स बचे हैं सिमिलरली आप उनको चेक कर सकते हैं कि क्या सॉल्यूशन है या फिर कौन सा सॉल्यूशन नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर फोर है। एक बार क्वेश्चन रीड कर लेते हैं, क्या है क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर है हमारे पास यहाँ पे that find the value of k if x is equal to two and y is equal to one is a solution of equation. तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, वैल्यू को इसमें पुट कर देंगे और सॉल्व कर देंगे। ठीक है, कैसे, x is equal to two put कीजिए यहाँ से, तो ये है two x plus three y is equal to k. So x का वैल्यू हम क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे, प्लस वाई का वैल्यू क्या पुट करेंगे, वन पुट करेंगे, तो के का वैल्यू आ जाएगा। तो ये four plus three is equal to k, that means k is equal to seven. Okay, answer आ गया। इसका सॉल्यूशन एक बार हम देख लेते हैं। <clears throat> तो ये है हमारे पास सॉल्यूशन, और इसमें आप क्या कहेंगे, graph of equation, question number four का जो सॉल्यूशन था वो कुछ इस तरह से है। आप देखो x is equal to seven, k is equal to seven इसका आंसर मिला हुआ है, और जैसे हमने इसको सॉल्व किया था ऐसे ही यहाँ पे दिखाया गया है। X का वैल्यू पुट किया है और y का वैल्यू वन पुट किया है, और सॉल्व करने के बाद k is equal to seven मिल गया। Okay, now let us discuss graph of a equation in two variables. Okay, graph of a linear equation in two variables. तो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए हमें क्या करना होगा, देखो आप ध्यान से। To draw the graph of a linear equation in two variables we need to find at least two solution, कम से कम दो सॉल्यूशन। और कम से कम दो सॉल्यूशन क्यों चाहिए, क्योंकि प्रीवियस क्लास में आपने पढ़ा था दैट एक लाइन जो है, ठीक है, वो दो पॉइंट से होके ज़्यादा से ज़्यादा एक लाइन जा सकती है, ठीक है, लेकिन एक पॉइंट से होके इन्फिनेटिव लाइन जा सकती है इस तरह से। गॉट it. तो हमें स्ट्रेट लाइन पता करनी है, स्ट्रेट लाइन क्योंकि ग्राफ होता है linear equation in two variables का, ठीक है। तो यहाँ से आप देखेंगे कि इसको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने के लिए हमें कम से कम दो पॉइंट्स चाहिए, क्योंकि दो पॉइंट से होके एक स्ट्रेट लाइन चली जाती है। ओके, सो यहाँ से आप देखो at least two solution of the given equation. After that जो सॉल्यूशंस हैं उनको क्या करेंगे, हम प्लॉट करेंगे ग्राफ पेपर पे और ज्वाइन करेंगे, ठीक है, with the help of scale. और जो आपको ग्राफ मिलेगा वो क्या, कौन सा ग्राफ मिलेगा, वो एक स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है। तो देखो जल्दी से इसको सीख लेते हैं एक बार। तो ये है हमारे पास that the graph of a linear equation is always a straight line, जैसा मैंने आपको बताया भी है। अब हमारा क्वेश्चन है two x plus three, two x plus y is equal to three का ग्राफ ड्रॉ करना है। ये इक्वेशन हो गया हमारे पास जो गिवन है। तो सबसे पहले इसके सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं। दो सॉल्यूशन फाइंड आउट करने हैं तो सबसे पहले हम x का वैल्यू जीरो पुट कर लेंगे। So two multiply zero plus y, so zero plus y is equal to three, therefore y is equal to three. तो सॉल्यूशन क्या गया हमारे पास, जीरो कॉमा थ्री, और इसको हम कहते हैं कि ये हमारा कोई भी एक कोऑर्डिनेट बनेगा जिसको हमने ए से बताया, ठीक है। सिमिलरली अभी x का वैल्यू हम पुट करते हैं वन, और सॉल्व करने के बाद हमारे पास y का वैल्यू कितना आता है, y का वैल्यू भी वन आता है, ठीक है। आप देख सकते हो स्क्रीन पे two multiply one plus y is equal to three, two plus y is equal to three, two को ट्रांसपोज किया, so we got y is equal to three minus two is equal to one. तो सॉल्यूशन हमें क्या मिला, सॉल्यूशन मिला one comma one. Got it. Now let us represent the solution on a graph. और उसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे अगर अभी तो हमारे पास सिंपली दो कोऑर्डिनेट्स हैं, दो से ज़्यादा अगर फाइंड आउट करने हैं तो हम कोऑर्डिनेट टेबल बना लेते हैं। तो एक कोऑर्डिनेट टेबल है जिसमें एक्स और वाई का वैल्यू सेपरेटली रिप्रेजेंट किया गया है। और अब आप देखो इन पॉइंट्स को हम ग्राफ पे रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट था हमारे पास जीरो कॉमा थ्री, तो जीरो कॉमा थ्री में ये आप सभी को पता है ये ओरिजिन है, ये एक्स डैश है, क्योंकि दोनों जीरो कॉमा थ्री है तो इसका मतलब वो किस पे लाई करता है, वो वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है। तो वाई एक्सिस पे लाई करेगा तो पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ, क्योंकि ऑर्डिनेट का वैल्यू पॉजिटिव है। गॉट it. तो ये वैल्यू तो हमारे पास जीरो कॉमा थ्री यहाँ पे आ गया और वन कॉमा वन यहाँ से आ जाएगा, आप देख सकते हो ये पॉइंट। सो इन दोनों पॉइंट्स को होते हुए हमने क्या ड्रॉ किया, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया जो कि ग्राफ है किसका, गिवन इक्वेशन का। गॉट इट. तो इसी तरह से आप सॉल्व कर सकते हो, ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो और ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन ही आएगा हमेशा। समझ गए बच्चे? आज आप क्या जो होमवर्क है वो आपको क्या करना है, सॉल्व करके देखना है। एक्सरसाइज 4.2 जो क्वेश्चन आपने समझ लिए हैं उनको फिर से करेंगे और जो पार्ट्स बचे हैं उनको भी सॉल्व करके देखेंगे। तो एक्सरसाइज 4.2 फ्रॉम NCERT सारे क्वेश्चंस करने हैं। एक्सरसाइज 4.3 का question number 1, question number 2, question number 3 और क्वेश्चन नंबर 5 आप सॉल्व करके देखेंगे। और जो भी डाउट्स हों, ठीक है, वो कमेंट सेक्शन में आप लिख देना, उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में उनको सॉल्व कर लेंगे। Okay, thank you so much, stay safe, stay home, bye.